होंडा 2050 तक कार्बन न्यूट्रल बनने के अपने लक्ष्य के तहत अपने ईवी पोर्टफोलियो के विस्तार पर ध्यान केंद्रित कर रही है। अपने ईवी रोडमैप के शुरुआती चरण में होंडा 2025 तक वैश्विक स्तर पर कम से कम 10 इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहन लॉन्च करेगी। ईवी बिक्री का लक्ष्य 2027 तक एक मिलियन यूनिट निर्धारित किया गया है। इस दशक के अंत तक होंडा ईवी की बिक्री लगभग तीन दशमलव पाँच होगी मिलियन यूनिट। डॉट होंडा की नई इलेक्ट्रिक बाइक्स पेश। होंडा ने अपनी कुछ नई इलेक्ट्रिक बाइक्स का प्रदर्शन किया है, जिनमें क्यूब ई, डैक्स ई और जूमर ई शामिल है। ये उनके संबंधित पेट्रोल संचालित समकक्षों पर आधारित हैं। इन नई ई बाइक्स को पाने वाला चीन पहला बाजार है। होंडा की प्रारंभिक ईवी रणनीति अन्य ओईएम के समान दिखती है, जिसमें मौजूदा पेट्रोल संचालित मशीनों को इलेक्ट्रिक पावरट्रेन के साथ फिट किया जा रहा है। इस दृष्टिकोण को प्राथमिकता दी जा रही है क्योंकि यह विकास लागत बचाता है और समय-समय पर बाजार को कम करता है। होंडा के इलेक्ट्रिक शावक सुपर क्यूट दिखते हैं, जो उन्हें जेन जेड के लिए एक उपयुक्त विकल्प बनाता है। युवा पीढ़ी के बीच ईवी के लिए अधिक स्वीकृति है और होंडा यह सुनिश्चित कर रही है कि कई विकल्प उपलब्ध हैं। होंडा की नई ई बाइक्स का डिज़ाइन मिनिमलिस्टिक है और इसे यूटिलिटी के लिए बनाया गया है। ये शहर की सड़कों पर छोटे स्प्रिंट के लिए सबसे उपयुक्त हैं। कई वैश्विक बाजारों में होंडा की नई Entry Level Electric Bikes को ड्राइविंग लाइसेंस की आवश्यकता नहीं हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि शीर्ष गति 15 मील प्रति घंटे, लगभग 24 किलोमीटर प्रति घंटे तक सीमित है। मानक इलेक्ट्रिक बाइक की तुलना में रेंज स्पष्ट रूप से कम होगी, लेकिन यह फास्ट चार्जिंग और बैटरी स्वैपिंग जैसे विकल्पों के साथ कोई समस्या नहीं होगी। होंडा एव भारत के लिए योजना बना रही है। यह निश्चित नहीं है कि होंडा इलेक्ट्रिक कप्स को भारत में लॉन्च किया जाएगा या नहीं। प्रयोग करने के बजाय होंडा ने भारतीय बाजार के लिए एक सुरक्षित दृष्टिकोण अपनाया है। भारत के लिए होंडा का पहला electric two wheeler Activa electric होगा, जिसे जनवरी 2024 में लॉन्च करने की योजना है। इसकी पुष्टि Honda motorcycle and scooter India HMSI के एमडी और सीईओ अत्सुशी ओगाटा ने की है।